नमस्ते दोस्तों, मैं सुमान सर्मा, आपसे विकास स्वागत करती हूँ, आपके अपने चानल सुमान एजुकेशन हब मी, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि कोर्टेशन को आपको कैसे डिलीट करना है टैली प्रैम मी, तो टैली प्रैम को ओपन कर लीजि से आपको इसको डिलीट करना है वो हम देखेंगे तो यहां पर देखिए आपको वाउचर क्रिएट कर लेना है क्वाटेशन नाम से यहां पर यह इसके अंडर में आएगा आपको सेलेक करना है सेल्स ओर्डर अगेन आप सेल्स ओर्डर सेलेक कर लिजिए एक्टिवेट इस व का जो हमने वाउचर क्रियेट किया था वो वाउचर आपको यहाँ पे शो हो रहा है अब मैं आपको शो करती हूँ एक क्वाउचेशन हम यहाँ से बनाएंगे तो गेट फियो अप टैली से आप वी प्रेस कर लीजिए और राइच हैं से आपको अधर वाउचर पर क्लिक करना हैं और यहां से हम सेलेक कर लेंगे क्वाउचेशन वाउचर को तो यहां मैंने क्वाउचेशन वाउचर सेलेक कर लिया है और यहां पर जिस पार्टी के लिए आप क्वाउचेशन बना रहे हैं उस पार्टी का नेम सेलेक कर लीजिए उसके बाद क्या-क्या क्वांटिटी क्या ग्लाइम है वह आपको सेलेग करना है तो प्रसट बीटे भीक while ग्लाज टेशन साथ को बना रहे हैं अमक्त हैं कंप्लिए जो हुं पहिंगा करती हैं वहाँ क्लोजब देखने क seperti year आपको कैसे देखना है जो आपने कार्टेशन बनाया है Quartation बनाया है, तो gateway आप टेली से D, S, S प्रेस करेंगे आप आप यहाँ आप Quartation में देखेंगे तो जो हमें भी just Quartation बनाया था वो Quartation हमें आपे शो हो रहा है आप support कीजिए यह Quartation आपको नहीं चाहिए या पिर जिन्हों ने बनवाया है जिस पार्टी ने बनवाया है उनके भी उसका नहीं है, आप इसको डिलीट करना चाहते हैं, तो यहीं से आपको Alt D, प्रेस करना है तहले आपसे option पूछता है डिलीस के लिए Yes प्रेस कीजिए और डिलीट नहीं करना है तो आप No प्रेस कीजिए अगर आप No करेंगे तो यह voucher डिलीट नहीं होगा, Yes करेंगे तो देखें मैंने आपे Yes किया था तो जो quotation है वो डिलीट हो चुका है अप quotation में आप देखेंगे यहाँ पर zero show हो रहा है, यानिकि जो entry हमने की थी, वो entry डिलीट हो चुकी है, तो इस step से अगर आप कोई quotation बनाते हैं और उसके बाद अगर वो use में नहीं है आप उसको नहीं रखना चाहते हैं, रिमूव करना चाहते हैं, डिलीट करना चाहते हैं तो इस step से आप डिलीट कर सकते हैं टैली प्रैमिये